हेलो फ्रेंड्स, राधे राधे, जय श्री कृष्णा। फ्रेंड्स देखिए, आज हम जो ड्रेस बनाकर लाएँगे, उसको हम पिंक कलर से बनाएँगे। देखिए, बहुत ही प्यारा सा कलर है पिंक। इससे हम ड्रेस बनाएँगे और थोड़ी सी वूल चाहिए हमें वाइट। इससे हम आउटलाइन देंगे क्रोशिया के साथ। और बहुत ही प्यारी सी और बहुत ही सिंपल सी और बहुत ही जल्दी सी बनने वाली आज ड्रेस हम बनाएँगे बिना घेरे वाली। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पर देखिए हमने 10 नंबर की सिलाई का यूज़ किया है। 10 नंबर की सिलाई पर हमने 22 फंदे इसमें डाल लिए हैं 22 फंदे 10 नंबर की सिलाई। और ये ड्रेस हम अपनी छः और सात नंबर लड्डू गोपाल जी के लिए बनाएँगे। तो देखिए 22 फंदे डालने के बाद सबसे पहले तो हम इसके नेक का बॉर्डर तैयार कर लेते हैं। इसको बना लेंगे जैसे कि हम हमेशा बनाते हैं, चार सलाइयाँ दोनों साइड से उल्टी उल्टी। ये देखिए दोनों साइड से इस तरह से इसको हमें उल्टा उल्टा बनाना है। इस तरह से हम इसकी चार सिलाइयाँ बना लेते हैं। और जो लास्ट वाला फंदा है दोनों साइड से उसको हम सीधा बुनेंगे। या तो आप सीधा बुने या उसे धागा पीछे करके ऐसे उतार ले और दूसरी सिलाई में फिर उसको बुन ले। आपको जो तरीका इजी लगे आप उस तरीके से उसको बना सकते हो, लेकिन एक ही तरह से बनाइए। जैसे आप शुरू में बनाएँगे उसी तरह से उससे बहुत ही प्यारी सी अच्छी सी किनारी बनकर आएगी साइड में। किनारी अगर अच्छी ना हो तो स्वेटर पर वो बात नहीं आती, तो किनारी की आउटलाइन देखिए होनी बहुत ही अच्छी ज़रूरी है। तो ये धागा पीछे कर लेंगे, इस तरह से हम इसको उतारेंगे। या धागा पीछे करके, यहाँ तो हमने फंदा सीधा बुना है, धागा पीछे करके इसको आप ऐसे उतार लीजिए, दूसरी सिलाई में इसको बुन लीजिए। तो इस तरह से यहाँ पर आउटलाइन बन जाएगी बहुत अच्छी सी। ये फंदा ऐसे उतार लेंगे, पिछली सिलाई में इसको हमने बुना था, यहाँ से फिर इसकी उल्टी सिलाई बना लेते हैं। इस तरह से हम इसकी चार सिलाइयाँ बना लेंगे दोनों साइड से उल्टी उल्टी। देखिए चार सिलाइयाँ हमने इसकी बनाकर कंप्लीट कर ली है। अब इसकी हम पांचवी सिलाई बनाएँगे और इसमें फंदे बढ़ा लेंगे। ये फंदा तो हमने ऐसे उतार लिया और दो फंदे हम यहाँ पर बनाएँगे बॉर्डर के, जो साइड में बॉर्डर है उसके। अब धागा पीछे कर लेंगे। इस फंदे को देखिए हम एक का दो बनाएँगे, एक बार बुन लिया और इस फंदे को इस तरह से दूसरी बार बुनेंगे। फिर फंदा हमने एक बार बुना और इसी फंदे को दूसरी बार। इस तरह से हर फंदे को हमें एक का दो बनाना है। साइड के हमें दोनों साइड से तीन तीन फंदे छोड़ देने हैं बॉर्डर के। इस फंदे को एक बार बुन लिया, दूसरी बार, फिर एक बार, फिर दूसरी बार। ये देखिए इस तरह से यहाँ पर हम फंदे बढ़ाएँगे। कलर इतना प्यारा है कि जब ये डिज़ाइन इस पर बनेगा, ये भी बहुत ही प्यारा सा लगेगा। ये देखिए, जैसे हम इसमें फंदे बढ़ाएँगे तो देखिए इस तरह से हम एक बार बुनेंगे, इसी फंदे को दूसरी बार बुनेंगे। ये इसकी पांचवी सिलाई है सीधी साइड से। तो इस तरह से बनाते जाएँगे। यहाँ पर देखिए हम जाली से फंदे इसमें नहीं बढ़ा रहे हैं, वरना हम ज़्यादातर जाली से ही बढ़ा लेते हैं, लेकिन इससे भी जल्दी बढ़ जाते हैं, इससे भी कोई प्रॉब्लम नहीं होती। ये देखिए ये देखिए, यहाँ तक हमने सारे फंदे बढ़ा लिए। धागा अपनी साइड, अब तीन फंदे हैं, दो फंदे हम बुन लेंगे और देखिए आप इस तरह से भी उतार सकते हैं, धागा पीछे करके ये फंदा में से उतार लेंगे। ये देखिए इस तरह से। इसके बाद हम उल्टी साइड से पूरी सिलाई उल्टी बनाएँगे। ये फंदा हमने बिना बुने लिया था तो इसको हम बुन लेंगे और पूरी सिलाई हम उल्टी बना लेंगे उल्टी साइड से। ये इसकी सिक्स्थ रो है और उल्टी साइड है। तो ये पूरी सिलाई हम बनाकर कंप्लीट कर लेते हैं। ये देखिए छह सिलाइयाँ हमने इसकी बनाकर कंप्लीट कर ली है। अब सातवीं सिलाई बनाएँगे सीधी साइड से। ये फंदा ऐसे उतारेंगे और पूरी सिलाई इसकी उल्टी बना लेंगे। सीधी साइड है, सेवन्थ रो है, इसको हम देखिए उल्टा बनाकर कंप्लीट कर लेते हैं। पूरी सिलाई इसी तरह से बना लेते हैं। ये देखिए सेवन्थ रो बनाकर कंप्लीट कर ली है सीधी साइड से। अब इसकी उल्टी साइड पर आएँगे और उल्टी साइड से भी पूरी सिलाई उल्टी बना लेंगे। ये इसकी एट्थ रो है और उल्टी साइड है, तो इसको बनाकर कंप्लीट कर लेते हैं। इसके बाद फिर मिलेंगे। ये देखिए सीधी साइड पर है और इसके नाइन्थ रो बना लेंगे। फिर से इसमें हम फंदे बढ़ाएँगे। एक बार हम इसमें पहले बढ़ा चुके हैं। अब देखिए कैसे फंदे इसमें हम बढ़ाएँगे। फर्स्ट फंदा हम ऐसे उतार लेंगे और दो फंदे यहाँ पर हम उल्टे बना लेंगे। तो ये तीन फंदे हमारे हो गए। धागा पीछे करेंगे। अब यहाँ पर इस फंदे को एक का दो बनाएँगे। एक बार बुन लिया और इसी फंदे को दूसरी बार बुन लेंगे। तो यहाँ पर देखिए हमने एक के दो बना लिए। फिर एक फंदा ऐसे ही बुनेंगे और दूसरे फंदे को हम एक का दो बना लेंगे इस तरह से। फिर एक फंदा ऐसे ही बुन लिया और इसके बाद ये दूसरा फंदा इसको हम एक का दो बनाएँगे। बीच में एक फंदा तो हमें ऐसे ही बुनना है और फिर हमें फंदा बढ़ाना है, एक का दो बनाना है। फिर एक फंदा ऐसे ही बुनेंगे, फिर एक का दो बनाएँगे। एक फंदा हमें बीच में छोड़ना है और फिर एक का दो बनाना है, फिर एक फंदा छोड़ना है, फिर हमें एक का दो बनाना है। इस तरह से इसकी नाइन्थ रो में हम फंदे बढ़ा लेंगे और उल्टी साइड से इसकी टेंथ रो बना लेंगे। ये दो सलाइयाँ बना लेते हैं। ये देखिए अब सीधी साइड पर आ गए हैं और सीधी साइड से हम इसकी इलेवेंथ रो बनाएँगे। पूरी सिलाई उल्टी बना लेंगे सीधी साइड से। ये इसकी इलेवेंथ रो है और इसके बाद हम इसकी ट्वेल्थ रो बनाएँगे उल्टी साइड से। तो ये दो सलाइयाँ हम यहाँ पर उल्टी उल्टी बना लेते हैं। ये देखिए ट्वेल्थ रो इसकी हमने कर, कंप्लीट कर ली है। अब सीधी साइड से इसकी थर्टीन रो बना लेते हैं। ये फंदा ऐसे उतारेंगे और दो फंदे हम यहाँ पर उल्टे बना लेंगे, धागा पीछे करेंगे। तीन फंदे हमने यहाँ पर देखिए बना लिए। इसके बाद एक फंदे को दो बनाएँगे। इस फंदे पर हमने फंदा बढ़ा लिया, फिर दो फंदे हम ऐसे ही बुनेंगे और तीसरे फंदे को हम एक का दो बनाएँगे। एक बार बुन लिया, फिर इसी फंदे को दूसरी बार बुन लिया, फिर दो फंदे बनाएँगे, एक, दो, फिर इस फंदे को एक का दो बना लेंगे। एक का दो बना लिया, फिर दो फंदे बुनेंगे, एक, दो, फिर एक का दो बनाएँगे, फिर दो फंदे हम ऐसे ही बुन लेंगे, फिर यहाँ पर एक का दो बना लेंगे। इस तरह से हम ये तीसरी बार इसमें थर्टीन रो में फंदे बढ़ाएँगे। रो नंबर थर्टीन है तीसरी, ओ सॉरी तीसरे फंदे पर फंदा हम बढ़ा रहे हैं रो नंबर थर्टी, थर्टीन में। दो फंदे हम ऐसे बनाएँगे, फिर यहाँ पर एक का दो बना लेंगे, फिर दो फंदे, इसके बाद एक का दो। तो ये देखिए पूरी सिलाई हम इसी तरह से बनाकर सीधी साइड से इसकी थर्टीन रो कंप्लीट करेंगे और उल्टी साइड से उल्टी इसकी हम फोर्टीन रो बना लेंगे। तो ये दो सिलाइयाँ बना लेते हैं, हमारी चौदह सिलाइयाँ यहाँ पर कंप्लीट हो जाएगी। ये देखिए चौदह सिलाइयाँ इसकी हमने कंप्लीट कर ली है। अब सीधी साइड से इसकी उल्टी सिलाई बना लेते हैं। ये इसकी फिफ्टीन रो है और सीधी साइड है।
ये देखिए, सीधी साइड से पूरी सिलाई उल्टी बना लेते हैं, फिफ्टीन और सिक्सटीन, दो सिलाइयाँ इसकी बना लेते हैं उल्टी उल्टी। ये देखिए, सोलह सिलाइयाँ इसकी हमने कंप्लीट कर ली है बनाकर। अब इसकी दो सिलाइयाँ और बना लेते हैं। फंदे हम यहाँ पर और नहीं बढ़ाएँगे। हमारे पास इसमें टोटल सेवेंटी फंदे हैं जो काफ़ी हैं और फंदे नहीं बढ़ाने हैं। तीन फंदे तो ये बना लिए, इसके बाद हम पूरी सिलाई सीधी बना लेते हैं। सीधी साइड से सीधी ये सिलाई बनाकर कंप्लीट कर लेते हैं और इसके बाद हम उल्टी साइड से उल्टी सिलाई बनाएँगे। तो ये दो सिलाइयाँ इसकी हम बना लेते हैं। ये देखिए, अब इसकी हम लेंथ देख लेते हैं कि कितनी लेंथ इसकी बनी है। ये देखिए, पौने दो इंच के लगभग है, एक सिलाई आप कम कह सकते हो। वो हम और नहीं बनाएँगे क्योंकि हमें यहाँ पर थोड़ा सा वर्क क्रोशिया से भी करना है, तो लेंथ तो इसकी काफ़ी है। अब यहाँ से इन फंदों को हम डिवाइड करेंगे। सत्तर फंदे हैं, सेवेंटी, इनको हम फ्रंट, बाजू, बैक, बाजू और फ्रंट, इस तरह से इनको हम डिवाइड करते हैं सत्तर फंदों को। तो चलिए देख लेते हैं कैसे डिवाइड करेंगे। ये फंदा तो ऐसे उतार लेंगे और यहाँ पर हम दो फंदे उल्टे बना लेंगे। तो ये तीन फंदे हो गए हमारे, तीन हो गए, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, ग्यारह फंदे तो हो गए फ्रंट साइड के। ये देखिए ग्यारह फंदे तो हमने यहाँ पर फ्रंट साइड के बना लिए। अब सबसे पहले हम इसकी बाजू बना लेंगे। बाजू के लिए देखिए हमारे पास दूसरी वूल है, वो हमने इसमें लगा ली है। अगर नहीं है तो इसी वूल से हम लगा लेंगे, बना लेंगे इसको। हम यहाँ से इसका दूसरा धागा लगा लेते हैं, नहीं तो हमें ये कट करना पड़ेगा बाद में। तो देखिए यहाँ से हम बाजू के फंदे बुनेंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, ये धागा हम दबा देंगे एक्स्ट्रा, फिर हम धागा कट कर देंगे। आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह। पंद्रह फंदे हमने यहाँ पर बना लिए बाजू के सीधे। अब यहीं से वापस हो जाएँगे और ये पंद्रह फंदे ही हम बुनेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह। ये देखिए दो सिलाइयाँ इसकी हमने बना ली है बाजू के लिए। अब तीसरी सिलाई बना लेते हैं, ये फंदा ऐसे उतारेंगे और पूरी सिलाई हम सीधी बना लेंगे। सीधी साइड है और तीसरी सिलाई है। ये देखिए अब इसकी चौथी सिलाई बनाएंगे, ये फंदा हम ऐसे उतार लेंगे और पूरी सिलाई इसकी उल्टी बना लेंगे। ये इसकी चौथी सिलाई है और उल्टी साइड है। ये देखिए चार सिलाइयाँ इसकी हमने बना ली है। देखिए चार सिलाइयाँ बना ली है। अब इसकी पांचवी सिलाई बनाएंगे सीधी साइड से। ये देखिए पांचवी सिलाई है और सीधी साइड है। अब इसकी छठी सिलाई बना लेते हैं। ये फंदा ऐसे उतारेंगे और पूरी सिलाई हम उल्टी बना लेंगे। तो यहाँ पर देखिए इस तरह से हम इसकी छह सिलाइयाँ कंप्लीट, देखिए छह सिलाइयाँ कंप्लीट कर चुके हैं। अब इसकी सातवीं सिलाई बना लेते हैं। ये फंदा हम ऐसे उतारेंगे और सातवीं सिलाई सीधी साइड से उल्टी बना लेंगे। सीधी साइड है, सातवीं सिलाई, इसको हम उल्टा बनाएंगे सीधी साइड से। इसके बाद आठवीं सिलाई बनाएंगे, इसको भी हम इस तरह से उल्टा बना लेंगे। ये देखिए एट रो इसकी हमने कंप्लीट कर ली है। अब सीधी साइड से इसकी नाइन्थ रो बना लेते हैं, इसको हम उल्टा बना लेते हैं। नाइन्थ और टेंथ दो रो हम इसी तरह से और बना लेंगे दोनों साइड से उल्टी उल्टी। ये देखिए दस सिलाइयाँ इसकी हमने कंप्लीट कर ली है। अब ग्यारहवीं सिलाई में हम इसको बंद कर देंगे। दो का एक किया, फिर फंदा वापस, फिर दो का एक, फिर फंदा वापस, दो का एक।
इस तरह से हम इसको बंद कर देते हैं। ये पूरी सिलाई देखिए बंद कर लेते हैं। ये देखिए, ये बाजू हमने इसकी बना ली है। ये देखिए, इसको हमने बंद कर दिया। इसकी हम टोटल लेंथ दिखाते हैं। ये देखिए, अगर इसमें हम दो सिलाई और बना ले तो पूरे तीन इंच हो जाएगी, लेकिन इतनी भी काफ़ी है, छोटी नहीं है, चल जाएगी ये। अगर आपको इसमें दो सिलाइयाँ बनानी है तो आप बना सकते हो। तो ये एक बाजू इसकी हमने बनाकर कंप्लीट कर ली है। ये देखिए, बाजू हमने इसकी कंप्लीट कर ली। अब इसको हम इस तरह से पकड़ेंगे, इसको हम ऊपर की साइड करेंगे और इसकी दूसरी बाजू बना लेंगे। जो धागा हमने छोड़ा था इसी से हम इसको आगे से बनाएंगे। अगर यहाँ से धागा कट करना है आपको और वो लगाना है तो आप उसको कट करके यहाँ से लगा लीजिए। थोड़ा सा एक्स्ट्रा धागा कट करना है, इसकी बाजू के सिलने के काम आएगा। अब देखिए यहाँ से हम फंदे बुन लेंगे। फ्रंट साइड के हमारे यहाँ पर ग्यारह फंदे थे, तो ग्यारह फंदे यहाँ तक छोड़कर सारे फंदे बुन लेंगे। बस हमें लास्ट के ग्यारह फंदे नहीं बुनने हैं, तो इनको हम बुन लेते हैं, फिर आपको दिखाते हैं। ये देखिए यहाँ तक हमने बुन लिया, दो, चार, छः, आठ, दस, ग्यारह, ग्यारह फंदे छोड़कर सारे फंदे हमने बुन लिए हैं। अब यहीं से वापस हो जाएंगे और बाजू के फंदे हम बुन लेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह। पंद्रह फंदे हमने यहाँ पर बाजू के बना लिए। अब देखिए फ्रंट साइड के हमारे पास कितने फंदे बचे हैं, यहाँ से आपको बताते हैं। सॉरी, बैक साइड के एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह, अट्ठारह। अट्ठारह फंदे यहाँ पर बैक साइड के हो गए। अब बाजू बना लेते हैं। जैसे हमने फर्स्ट बाजू बनाई है, ये सेकंड बाजू भी हम इसी तरह से बना लेते हैं। यहाँ से इसकी तीसरी सिलाई बनाएंगे बाजू की। तो ये तीसरी सिलाई बना लेते हैं और पूरी बाजू इसी तरह से बना लेंगे जैसे ये बाजू बनाई है। इसको तैयार कर लेते हैं, फिर आपको दिखाते हैं। ये देखिए, ये बाजू इसकी हमने बनाकर कंप्लीट कर ली है, दूसरी भी। अब ये जो फ्रंट के फंदे हैं इनको हम यहाँ से बुन लेंगे और सारे फंदे हम देखिए इस सिलाई में ले लेंगे।
ये देखिए इस तरह से धागा अपनी साइड करेंगे, दो फंदे उल्टे, धागा पीछे करके ये फंदा सीधा। ये देखिए बाजू अलग इसकी हमने निकाल दी है। अब उल्टी साइड पर आएँगे, ये फंदा तो ऐसे उतारेंगे और इसमें भी हम दो फंदे कम करेंगे। सिलाई में भी जहाँ से हमने बाजू बनाई है वहाँ से दो फंदे इसके कम करेंगे। ये देखिए ये फंदा वापस ले लेते हैं। यहाँ पर इस साइड से एक फंदा, एक फंदा इस साइड से, यहाँ पर दो फंदों का एक फंदा बना लेंगे। तो दो का एक हो गया, एक फंदा यहाँ पर कम हुआ और एक फंदा हम इसमें दूसरी साइड से कम करेंगे। ये देखिए अब यहाँ से भी एक फंदा कम करेंगे, एक यहाँ से ये लेंगे और एक ये वाला, और दो फंदों का एक फंदा बना लेंगे और ये पूरी सिलाई हम बना लेते हैं। ये देखिए अब सीधी साइड पर आ गए हैं और टोटल फंदे हमारे पास इसमें थर्टी नाइन है, थर्टी नाइन फंदे हैं। अब देखिए इसको हम कैसे बनाएंगे। ये फंदा ऐसे उतार लेंगे, दो तीन, धागा पीछे करेंगे। तीन फंदे तो हमने यहाँ पर ये बॉर्डर के बना लिए। इसके बाद हम यहाँ पर एक फंदा बढ़ाएंगे, दो फंदों का एक फंदे के दो फंदे बना लेंगे। तो यहाँ पर हमने एक फंदा बढ़ा लिया। इसके बाद ये देखिए एक दो तीन, तीन फंदे बुन लिए और चौथे फंदे को हम एक का दो बनाएंगे। एक बार बुन लिया और इस फंदे को दूसरी बार बुन लेंगे। फिर यहाँ पर तीन फंदे, एक दो तीन, और उसके बाद चौथे फंदे को हम एक का दो बना लेंगे। फिर से तीन फंदे, एक दो तीन, और इसके बाद चौथे फंदे को एक का दो बनाएंगे। फिर तीन फंदे, एक दो तीन, और फिर यहाँ पर फंदा बढ़ा देंगे। तीन फंदे तो हमें ऐसे ही बुनने हैं और चौथे फंदे को हमें एक का दो बनाना है। एक दो तीन, फिर एक का दो, फिर तीन फंदे, एक, दो, तीन, फिर एक का दो, एक, दो, तीन और एक फंदा हम यहाँ भी बढ़ा लेंगे, धागा अपनी साइड करेंगे, दो फंदे उल्टे, लास्ट वाला फंदा सीधा। इस तरह से यहाँ पर हमने फंदे बढ़ा लिए हैं। अब देखिए उल्टी साइड से इसकी उल्टी सिलाई बना लेते हैं। पूरी सिलाई उल्टी बनाकर कंप्लीट कर लेते हैं। देखिए सीधी साइड से हमने इसमें फंदे बढ़ाए, उल्टी साइड से उल्टी सिलाई बना ली। अब दो सिलाई हम इसकी ऐसे बनाएँगे, उनमें कोई फंदा ना घटाएँगे ना बढ़ाएँगे। तीन फंदे तो हमने बॉर्डर वाले बना लिए। इसके बाद पूरी सिलाई सीधी बना लेते हैं। ये सिलाई सीधी बनाएँगे और एक सिलाई इसकी उल्टी बनाएँगे। तो ये दो सिलाई इसकी कंप्लीट कर लेते हैं। ये देखिए अब इसकी सीधी साइड पर आ गए हैं और फिर से इसमें हम फंदे बढ़ाएँगे। एक फंदा ऐसे उतार लिया और दो फंदे यहाँ पर ये ये तो हमें बनाने ही है उल्टे। ये हो गए बॉर्डर वाले, धागा पीछे करेंगे और यहाँ पर देखिए एक फंदे का दो फंदा बना लेंगे। पहले हमने तीन फंदों, फंदे बुनने के बाद चौथा फंदा बढ़ाया था। अब यहाँ पर हम छह फंदे बुनेंगे, फिर फंदा बढ़ाएँगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः और इसके बाद देखिए एक फंदे के दो फंदे बना देंगे। फिर से हम छह फंदे बुन लेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, फिर एक फंदा बढ़ा देंगे। फिर छह फंदे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः और फिर एक फंदा बढ़ा देंगे। इस तरह से हम पूरी सिलाई बना लेते हैं और उल्टी साइड से इसकी उल्टी सिलाई बना लेंगे। ये देखिए ये देखिए दो बार इसमें हमने फंदे बढ़ा लिए हैं और टोटल फंदे हमारे पास इसमें फिफ्टी फोर हैं, चौवन फंदे हैं हमारे पास इसमें। तो अब इसकी हम देखिए यहाँ से उल्टी सिलाई बना लेते हैं सीधी साइड से। पूरी सिलाई हम उल्टी बनाएँगे सीधी साइड से।
और इस तरह से उल्टी उल्टी हम इसकी चार सिलाइयाँ बना लेते हैं, जो दोनों साइड से उल्टी उल्टी होगी। ये देखिए, इस तरह से चार सिलाइयाँ बनाते हैं। चार सिलाइयाँ हमने बना ली हैं दोनों साइड से उल्टी उल्टी। अब सीधी साइड से इसको हम बंद कर देंगे। दो फंदों का एक फंदा बनाएँगे, फिर ये फंदा वापस लेंगे, फिर दो का एक बना लेंगे। बहुत टाइट हमें फंदे यहाँ पर बंद नहीं करने हैं। थोड़ा सा लूज ही हाथ रखे, ज़्यादा लूज भी ना हो, पर टाइट नहीं करने हैं। ये देखिए इस तरह से ये सारे फंदे हम बंद कर देते हैं। ये देखिए इसको हमने घटा लिया है और घटाने के बाद इसकी एक बार लेंथ आपको दिखाते हैं। ये देखिए यहाँ से लेकर ये देखिए यहाँ तक साढ़े तीन इंच ये कंप्लीट है। अब इसमें हम थोड़ा सा क्रोशिया वर्क करेंगे। आप क्रोशिया वर्क अगर नहीं करना चाहते तो आप इसमें सिलाई से फ्रिल बना सकते हैं या आप इसको इस तरह से भी छोड़ सकते हैं। इसमें आप दो सिलाइयाँ और बना सकते हैं उल्टी उल्टी। तो अब हम यहाँ से क्रोशिया हुक इसमें डालेंगे और देखिए यहाँ से हम ये वाइट धागा ले लेंगे, ये देखिए, और एक नोट हम इस तरह से यहाँ पर लगा लेंगे। नोट हमने लगा ली, धागा यहाँ से कनेक्ट करेंगे। एक, दो, तीन, तीन चेन बना ली। इस तरह से धागा लेंगे और फिर सेम जगह हम एक डबल क्रोशिया बना लेंगे। एक ये थ्री की चेन हो गई, एक डबल क्रोशिया। ये धागा हमें इसके साथ दबा लेना है। अब यहाँ पर हर एक फंदे से हमें दो दो डबल क्रोशिया बना लेने हैं। देखिए यहाँ पर इस तरह से आप ये काम सिलाइयों से भी कर सकते हो या फिर इसमें आप दो या चार सिलाई और बना सकते हो उल्टी उल्टी। तीन सिलाइयाँ बनाकर चौथी में इसको घटा लीजिए सीधी साइड से, इस तरह से भी इसको बना सकते हैं। तो देखिए हर एक फंदे में हमें इस तरह से, ये देखिए इस तरह से नज़र आएगा ये। ये देखिए यहाँ से हुक डाला और डबल क्रोशिया बना लिया, फिर सेम जगह से एक डबल क्रोशिया और बनाएंगे। इसकी पूरी आउटलाइन हम इसी तरह से देखिए बना लेते हैं पूरी किनारी।
फ्रंट साइड में हमें नहीं बनाना, बस ये नीचे नीचे की आउटलाइन देनी है। इसके बाद हम नेक पर बनाएँगे। तो देखिए इसको हम बना लेते हैं। देखिए नीचे की हमने इसकी आउटलाइन बनाकर कंप्लीट कर ली है। अब इसकी नेक की आउटलाइन हम बना लेते हैं। यहाँ से धागा लेंगे, इस तरह से हुक घुमाएँगे और एक नोट लगा देंगे और यहाँ से धागा इसका कनेक्ट कर देंगे। एक, दो, तीन तीन चेन बना ली। अब आगे वाले फंदे पर डबल क्रोशिया, ये देखिए। अब यहाँ से हुक डालेंगे और ये डबल क्रोशिया बना लेंगे। ये धागा हम देखिए इसके साथ दबा लेंगे फिनिशिंग के लिए। ये देखिए इस तरह से इसके नेक की आउटलाइन बनाकर तैयार कर लेते हैं। ये देखिए पूरी किनारे इसकी हम यहाँ से भी कंप्लीट कर लेते हैं। देखिए क्रोशिया वर्क हमने इसमें कर लिया है, ये भी बिल्कुल ऑप्शनल है। आप इसको अगर नहीं करना चाहते तो आप ना करिए, लेकिन इससे देखिए यहाँ पर ये बहुत ही अच्छा सा लुक आया है। देखिए इस तरह से देखिए बहुत ही अच्छा सा इसके साथ बनाने के साथ यहाँ पर लुक आया है, आप लोग खुद ही देख सकते हैं। और ये आउटलाइन भी अगर आप नहीं करना चाहते तो इसको आप सिलाइयों से बना सकते हो। तो अब हम इसकी बनाएँगे मैचिंग पैंट। पैंट बनाने के लिए देखिए हमने यहाँ पर 44 फंदे लिए हैं, चवालीस फंदे। फंदे बिल्कुल टाइट हमें नहीं डालने। देखिए इस तरह से आराम से आगे पीछे फंदे हो जाए तो इस तरह से डालने हैं। और इसकी हम चार सिलाइयाँ बना लेते हैं, दोनों साइड से उल्टी उल्टी, सीधी साइड से भी उल्टी और उल्टी साइड से भी उल्टी। ये इसके ऊपर का बॉर्डर होगा। तो ये चार सिलाइयाँ बना लेते हैं। ये देखिए चार सिलाइयाँ इसकी हमने बना ली है दोनों साइड से उल्टी उल्टी। अब इसको हम सीधा ही बनाएँगे, सीधी साइड से सीधा और उल्टी साइड से उल्टा, इस तरह से। और इसको हमें इतना बना लेना है कि इसकी लेंथ हो जाए दो इंच, पौने दो नहीं दो इंच हो जाए पूरे। इसको हम इतना बना लेते हैं इस तरह से बनाते हुए, फिर आपको हम दिखाते हैं। देखिए पट्टी हमने इसकी तैयार कर ली है इस तरह से, इसकी लेंथ दिखाते हैं। ये देखिए पूरे दो इंची तैयार है। अब इसको यहाँ से हम टू पार्ट में डिवाइड करते हैं। फोर्टी फोर फंदे हमारे पास, तो पहले एक पार्ट में हम इसके ट्वेंटी टू फंदे बुनेंगे। बाईस फंदे हम एक पार्ट में बुने हैं। जब इसको हम टू पार्ट में डिवाइड करेंगे तो बाईस फंदे आएँगे। तो देखिए सबसे पहले हम दो फंदे घटाएँगे, दो का एक किया, फिर फंदा वापस, फिर दो का एक। तो दो फंदे तो हमारे यहाँ पर कम हो गए। अब ट्वेंटी टू में से दो फंदे कम हो गए, हमारे पास ट्वेंटी फंदे रह गए। तो ये बीस फंदे हम यहाँ पर बुन लेते हैं। एक, दो, तीन, चार, इस तरह से हम इसके बीस फंदे बुन लेते हैं, फिर आपको दिखाते हैं। ये देखिए बीस फंदे हमने इसके बुन लिए, अब यहीं से हम वापस हो जाएँगे। दो फंदे तो हमने कम कर लिए थे, अब दो फंदे हम इस साइड से कम करेंगे। दो फंदों का एक किया, फिर फंदा वापस लेंगे, फिर दो का एक किया। अब हमारे पास इसमें अट्ठारह फंदे बच गए। ये इसकी दूसरी सिलाई है, तो पूरी सिलाई हम बना लेते हैं उल्टी। चार फंदे कम कर दिए, अट्ठारह फंदे हमारे पास इसमें बच गए। देखिए दो सिलाइयाँ बना ली है। अब इसकी हम तीसरी सिलाई बना लेंगे सीधी साइड से, और यहाँ से एक फंदा इसमें कम करेंगे। एक फंदा कम हो गया, पूरी सिलाई बनाएँगे और एक फंदा इसमें दूसरी साइड से कम करेंगे। तो टोटल इसमें छः फंदे कम हो जाएँगे और हमारे पास इसमें चौदह फंदे बच जाएँगे और फंदा फिर हम नहीं घटाएँगे। तो देखिए यहाँ से भी एक फंदा इसमें कम कर लेते हैं। तीसरी सिलाई है, सीधी साइड है। अब इसकी चौथी सिलाई बनाएँगे उल्टी साइड से। ये फंदा ऐसे उतार लेंगे और पूरी सिलाई उल्टी बना लेंगे। चौथी सिलाई है, ये देखिए। अब इसकी हम पांचवी सिलाई बना लेते हैं। ये फंदा ऐसे उतारेंगे और पूरी सिलाई सीधी साइड से पांचवी सिलाई जो है इसको बना लेते हैं। ये देखिए पांच सिलाइयाँ हो गई। अब इसकी छठी सिलाई बना लेते हैं। ये फंदा ऐसे उतारेंगे और पूरी सिलाई इसकी उल्टी बना लेंगे। ये देखिए छह सिलाइयाँ इसकी हमने कंप्लीट कर ली है। सिलाई बनाएंगे, ये फंदा ऐसे उतार लेंगे और सातवीं सिलाई सीधी साइड से हम उल्टी बनाएंगे। सीधी साइड है और सातवीं सिलाई है। ये देखिए अब उल्टी साइड से भी उल्टी सिलाई बनाएंगे और ये इसकी आठवीं सिलाई होगी।
ये देखिए, दो सिलाइयाँ हमने इस तरह से उल्टी उल्टी बना ली है। अब इसी की, इसी तरह से दो सिलाइयाँ और बना लेंगे दोनों साइड से उल्टी उल्टी। आठ सिलाइयाँ इसकी हमने यहाँ से कंप्लीट कर ली है। दो सिलाइयाँ बनाने के बाद फिर दिखाते हैं। ये देखिए, दस सिलाइयाँ इसकी हमने बना ली है। अब ग्यारहवीं सिलाई में सारे फंदे बंद कर देते हैं। दो फंदों का एक फंदा बना लेंगे, फिर ये फंदा वापस लेंगे, फिर दो का एक फंदा वापस, दो का एक, फिर ये फंदा वापस। इस तरह से हम ये सारे फंदे इसके बंद कर लेते हैं। इनको बंद करने के बाद हमने जैसे ये बनाया पार्ट, ठीक उसी तरह से यहाँ पर ये पार्ट इसका बना लेते हैं। यहाँ से धागा लगाएँगे, दो फंदे यहाँ से कम करेंगे, दो फंदे यहाँ से। तो इसको भी हम देखिए इसी तरह से बना लेते हैं, फिर आपको इसको कंप्लीट करके दिखाते हैं। देखिए दोनों पैर वाला पार्ट हमने बनाकर तैयार कर लिया है। इसकी टोटल लेंथ आपको दिखाते हैं। ये देखिए पूरे तीन इंच है। अब इसको हम सील लेते हैं। देखिए इस तरह से रखेंगे। उल्टा वाला जो पार्ट है इसको हम ऊपर की साइड रखेंगे, बाहर की साइड, इस तरह से। और इसको हम सील लेते हैं। देखिए यहाँ से यहाँ तक हमें सीलना है और उसके बाद यहाँ से यहाँ तक, इस तरह से इसको हम सील लेते हैं। फिर आपको हम दिखाते हैं। ये देखिए पैंट तो हमने तैयार कर ली है। इसके बाद ये देखिए कैप बनाएँगे। कैप बनाने के लिए हमने यहाँ पर 28 फंदे लिए हैं और 28 फंदे लेने के बाद इसमें हमने 14 सिलाइयाँ बनाई है। ये देखिए यहाँ से एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात। देखिए यहाँ से हमने शुरू किया था एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात। सात लाइनें आ गई है एक साइड, यानी चौदह सिलाइयाँ इसकी हमने कंप्लीट कर ली है। अब यहाँ से इन फंदों को हम इस सुई में धागा डालकर इस धागे के ऊपर उतार लेंगे इस तरह से। ये देखिए इसमें हमने चौदह सिलाइयाँ बनाई हैं। अगर आपको क्रोशिया की इसमें आउटलाइन नहीं बनानी तो इसमें आप सोलह सिलाइयाँ बनाएँ, दो सिलाइयाँ इसमें और बनाएँ, लेकिन हमें इसमें यहाँ पर आउटलाइन बनानी है क्रोशिया से, तो हमने इसको चौदह सिलाइयों में ही बंद कर दिया है। लेकिन अगर आपको नहीं बनानी है तो इसमें दो सिलाई आप ज़रूर बनाएँ, नहीं तो कैप छोटी पड़ सकती है। ये देखिए यहाँ से नोट लगा देंगे और इसके बाद हम इसको सील देंगे। इसको सीलने के बाद फिर आपको दिखाते हैं। ये देखिए इसको हमने सील लिया है। बस ये ध्यान रखना है, अगर आपको इसमें क्रोशिया से आउटलाइन नहीं देनी तो आप इसमें दो सिलाइयाँ बनाएं, चार पीस में बना सकते हैं, लेकिन अगर ऐसे ही रखोगे तो ये छोटी रहेगी। तो यहाँ से इसमें धागा लगाएंगे वाइट, और जैसे हमने देखिए शर्ट में आउटलाइन दी थी इसी तरह से यहाँ पर भी आउटलाइन देंगे, नोट लगा लेते हैं और यहाँ से धागा हम लगा लेंगे। एक, दो, तीन, तीन चेन बनाई और देखिए इसी के साथ वाली चेन में एक डबल क्रोशिया बना लेंगे।
इसके बाद देखिए यहाँ पर एक एक डबल क्रोशिया हमें बनाना है। इस धागे को हम इसके साथ दबा लेंगे, फिनिशिंग अच्छी आएगी। ये देखिए इस तरह से पूरी आउटलाइन हम इसकी बना लेते हैं। बनाने के बाद फिर आपको हम इसमें दिखाते हैं कि क्या करना है। ये देखिए इसकी आउटलाइन हमने बना ली है और यहाँ पे धागा हमने इसका लगा लिया है लास्ट में। इस धागे को इस तरह से हम कट कर देंगे। देखिए कैप हमने रेडी कर ली है। ये दो लाइन, एक लाइन हमें बनानी थी, इसलिए हमने यहाँ पर दो सिलाइयाँ कम बनाई। दो कम से कम आप इसमें सिलाइयाँ एक्स्ट्रा बनाएँ अगर आपको ये लाइन नहीं बनानी, नहीं तो आप चार बीच में बना सकते हैं। ये हम आपको पहना कर दिखाएँगे कि इसकी फिटिंग कैसी है, उस हिसाब से इसमें दो या चार सिलाई आप बना सकते हैं, क्योंकि कई बार वूल पर डिपेंड करता है लेंथ, मोटी या पतली जैसी भी वूल होती है। तो देखिए अब बस इसको हम पहना कर दिखाते हैं। ये देखिए ड्रेस हमने बनाकर पहनाकर देखिए आपको दिखाई है। ये देखिए बहुत ही अच्छी आगे से आप लोग देख सकते हैं, बहुत ही प्यारी सी इसकी लुक आई है। ये देखिए नीचे इनको हमने इनर भी पहनाया है उसके ऊपर इस तरह से इसकी फिटिंग आप लोग देखिए बैक साइड से, और बहुत जल्दी ये ड्रेस बनकर तैयार होती है। देखिए यहाँ पर ये पैंट है और ये देखिए, और बहुत ही जल्दी ये बनती है क्योंकि इसमें ज़्यादा झंझट तामझाम हमने कुछ नहीं बनाया ज़्यादा। और ये देखिए कैप, ये देखिए, तो कैप में आप अपने हिसाब से सिलाई एक दो ज़्यादा बना सकते हैं। कैप की फिटिंग ये देखिए। और हमारे लड्डू बाबू को देखिए मुस्कुराते हुए, ये देखिए। तो आप लोग भी ये ड्रेस बनाएं अपने लड्डू गोपाल जी के लिए। अब बहुत ज़्यादा ठंड तो नहीं है, अब इसी तरह की हल्की फुल्की ड्रेस चलेगी। ये देखिए, और ये ड्रेस आप लोग पहनाएं और कमेंट करके ज़रूर बताएं कि ये ड्रेस आपको लगी कैसी है। और हमारे लड्डू बाबू के लिए राधे राधे तो ज़रूर लिखें। राधे राधे।